holi आते ही हम सबके घर में मालपुए बनते हैं। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ आटे के मालपुआ की रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही झटपट से बन जाती है। तो चलिए आटे की मालपुए की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए लेंगे हम गेहूँ का आटा एक कप। बहुत ही झटपट से बनाएंगे हम आज ये रेसिपी। चार चम्मच लेंगे हम सूजी, बारीक सूजी ली हमने, आप कोई भी ले सकते हैं। और आधा कप लेंगे शुगर, उसे ये लेंगे हम इलायची पाउडर आधा चम्मच, और ये लेंगे हम सौंफ। इसको मैंने कूट लिया है ताकि कूटने के बाद जो इसमें अच्छे लगेंगे मालपुए में, क्योंकि इसमें जो हम तलते हैं उसके बाद मोरे नहीं होंगे सौंफ से। अब इसमें हम डालेंगे दूध, एक कप दूध डाल देंगे। फिर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो इसमें लम्स ना रहे, अच्छे से मिक्स हो जाए, बिल्कुल स्मूथ बैटर हो जाए। अगर आपको लगता है कि आपका ये थोड़ा बैटर ज़्यादा गाढ़ी है, गाढ़ा है, तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। आधा कप पानी लिया है हमने, पर हमने आधा कप नहीं डाला, आधे से भी आधा डाला है। देखिए कितना स्मूथ हो गया है। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, आधा घंटे के लिए, ताकि जो सूजी है और दूध में डालकर ये फूल जाए। इतने में हम बनाएंगे चाशनी। इसमें डालेंगे एक कप वाटर, इसमें डालेंगे एक कप ही शुगर। हमने पाउडर शुगर ली है, आप दूसरी भी शुगर ले सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो पानी में अच्छे से मिक्स हो जाए शुगर बिल्कुल। अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से केसर, आप येलो कलर भी डाल सकते हैं। केसर से देखिए कितना अच्छा कलर आ जाएगा चाशनी का। इसको अच्छे से बॉईल आने दें और स्लो गैस पे पकाएं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया चाशनी का। देखिए अब आपको मैं दिखाऊंगी कि चाशनी बन गई है। देखिए चाशनी बनने के बाद हमने गैस बंद किया और ये देखिए तार सी बनने लगी है और गाढ़ी हो गई है। तो मानो हमारी चाशनी तैयार है। अब हम लेंगे ऑयल, इसे गर्म करने के लिए रख देंगे। जो बैटर है हमारा वो देखिए एकदम से फूल गया है और एकदम स्मूथ हो गया है। देखिए बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए, बैटर पतला नहीं होना चाहिए। अब इसमें हम डाल के देखेंगे। देखिए तेल तो हमारा गर्म है। अब इसमें हम एक ही लेयर से डालते जाएंगे, ये अपने आप ही शेप ले लेगा मालपुआ। देखिए बिल्कुल ऐसे ही डालना है, एक ही जगह पे डालते जाना है। अब इसको पलटेंगे हम। ये देखिए कितना गोल और कितना सॉफ्ट ये बन रहा है मालपुआ। देखिए इसे अब ये हल्का हल्का ब्राउन हो गया, थोड़ा सा और पकाएंगे इसे। ये बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे, दूध डाला है ना इसमें हमने, तो बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। ये देखिए मालपुआ बन गया है। बिल्कुल ऐसे ही ब्राउन करना है, ज़्यादा नहीं करना। इसको हम चाशनी में डालेंगे और आधे घंटे के लिए चाशनी में भिगो कर रख देंगे, तभी ये चाशनी इसमें जाएगी और इससे सॉफ्ट और हो जाएंगे।
चाशनी मैंने ऐसे ऊपर डाल दी है। ये मालपुए बनकर तैयार हैं। आप ये रेसिपी ट्राई कीजिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम आईडी को भी फॉलो कीजिए। आप भी ये खा कर देखिए पूरे कैसे बने हैं मालपुए। Holi special है। और हमारे बेल आइकन के बटन को भी दबाइए जिससे कि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। ये देखिए मालपुए बन गए हैं। देखने में जितने अच्छे लग रहे हैं क्रंची, उतने खाने में भी बहुत ही टेस्टी हैं। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care. Thanks for watching. Radhe Radhe ji.